बेल लगिन मार्टी के संचाही जलवायू के संचाही से के देखू बेल लगिन एदका बरसा और सुखल्ठाओं के छोड़ के बुटा भारत में इके लगाल जाए सके रहे 5 से 8 पीएच मानवाला कोयो भूई में इके लगाले बेश रहे चाहे कि भूई बारानी हो परती हो उसर हो या कि रुगडाक ठाओं हो इपोधा बढ़ जाएद देखो बेलकर उन्नत प्रभेत कौन-कौन है मिरजापूरी, फैजाबादी, कागजी, गोडा, राम थरी, पंत सिवानी, पंत उर्वर्शी, नरेंदर ढोल, चैर, पांच, छो, साथ, आठ, सुल्ला और सत्रा अब इकर बिहिंदर, बिहिंदर सौ पोधा फ्रती हेक्टर जदी रही तो बहुत बढ़ियां, बिहिन लगायकर बेरा के जन है, बिहिन लगायकर बादे, हलुक पटाय देख चाही, बिहिन लगायकर बेरा, बिहिन लगायकर बेस बेरा है, जून और जुलाई, पोधा कर र एक पौधा लगिन 500 ग्राम नेत्रजन, 250 ग्राम स्फूर और 500 ग्राम पोटास, इकर अलावे 50 ग्राम कमपोस्ट खाद, जदि एतना देर देवरो रहे तो इकर पौधा बहुत बढ़ियां बाढ़ी, अब पटायक है, तो इके माई और जून में जखन नमा पताई आइक लाग सेखन इके तोड़ेक कोड़ेक चरूरी है, बेलकर फूल और फर, दुयो बहुत उप्योगी है, इकर अलावे इकर उप्योगी भाग, कौन-कौन है सेके देखो, बेलकर पताई, इकर छाल, इकर जैर, और इकर काचा और पाकल फर, सोब काम कर चीजा है, दस से पंद्रा बरिस कर आयू कर एगो पौधा, प्रती बरिस सो से दूसो फल देल, जेकी पचास बरिस तक आयू पूरा करल पाचे, आठ सो से एक हजार फल तक होए जैल, चलू, चलू, अब देखा कि इकर उप्योग कखन-कखन करल जैल, इकर उप्योग, दस्त में, धूमेह में, स्मरंद शक्ति के बढ़ायक में, बावसिर कर उप्चार में, लहू के सफाकरेक में, पीलिया और आइक कर संक्रमन के रोगथाम करेक लगिन इकर उप्योग है, और एको बहुत बढ़िया उप्योग है, काया कर दुरगंध के जदी रोरे के भगायक है भाई, तो रोज बिहान के खाली पेट में, बेल कर तीन को पते के खाय देऊ, और एक इला स्पानी के पीऊ, रोर काया कर जे दुरगंध है, जदी आवत है, तू कुछे दिन में दूर हो जाई, इकर अलावे, कब्ज से राहत मिली, और हिरिदे और मस्तिस्क ले बहुत बढ़िया इकर टोनिक बनेल, सिके खाउ, सिके पीऊ, और स्वस्त्रों